हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे प्रतिस्थापन विधि को किस प्रकार सॉल्व किया जाता है। देखिए कि क्लास टेंथ का टॉपिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे परीक्षा में एक क्वेश्चन दो नंबर का पूछ लिया जाता है, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन हमारे पास दिया है एक्स प्लस वाई बराबर हमको फोर्टीन दिया है और दूसरा समीकरण दिया है एक्स माइनस वाई बराबर फोर्टीन। तो सबसे पहले समझ लेते हैं। देखिए जो हमारे पास दो समीकरण हैं, जो क्या दो चर में रैखिक समीकरण है, तो इसको सॉल्व करने के हमारे पास तीन नियम होते हैं। एक होता है प्रतिस्थापन विधि से, सेकंड होता है vilopan vidhi और थर्ड होता है vajra gunankhand vidhi. तो इस वीडियो में हम सिर्फ देखेंगे प्रतिस्थापन विधि से किस प्रकार सॉल्व किया जाता है। इसके आने वाले वीडियो में हम देखेंगे कि vajra gunankhand vidhi और vilopan vidhi से समीकरण को किस प्रकार सॉल्व किया जाता है। और जो सबसे सिंपल विधि होती है वो मेरे हिसाब से vilopan vidhi होती है। अब लोग आप लोग डिसाइड कर लीजिएगा आपको कौन अच्छी लगती है। मैं आपको तीनों विधि बताऊंगा। बस इस वीडियो में देखेंगे प्रतिस्थापन विधि से सवाल किस प्रकार सॉल्व किया जाता है। तो सबसे पहले हमारा सवाल दिया है एक्स प्लस वाई बराबर फोर्टीन है और एक्स माइनस वाई बराबर फोर है। तो सबसे पहले हम इसको समीकरण का नाम दे देते हैं पहला और इसको समीकरण नाम देते हैं सेकेंड, ठीक है। हर सवाल में आपको ऐसा ही करना है। तो देखिए इतना करने के बाद हम क्या करते हैं, किसी भी एक समीकरण से आप चाहे एक से या समीकरण नंबर सेकंड से एक्स या वाई को प्रतिस्थापित कर दीजिएगा। देखिए प्रतिस्थापित का मतलब होता है या तो आप चाहो एक्स को पक्षांतर कर दीजिए या वाई का मान निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे समीकरण एक से, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट बात होती है मैं आपको एक स्टेप बाद बताने वाला हूँ, ठीक है। समीकरण एक से सबसे पहले समीकरण एक जो दिया है उसको हम पुनः लिख लेंगे। क्या दिया है, एक्स प्लस वाई बराबर फोर्टीन। तो इसमें हम क्या करेंगे, देखिए x का पक्षांतर या y का पक्षांतर किसी का भी पक्ष कर सकते हो। तो मैं इसको x को यहीं पर रखूँगा, y को पक्षांतरित कर दूंगा। तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए फोर्टीन माइनस वाई, इसको हम समीकरण का नाम दे देंगे तीसरा, ठीक है। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है वो यहीं पर समझने वाली होती है। देखिए हमने समीकरण एक को लिया था, ठीक है, और उससे हमने x का मान निकाल लिया, इतना x का मान आ चुका है। अब जो x का मान आया है उसको रखना कहाँ होता है इतना आपको समझना चाहिए, ठीक है। तो जो x का मान हमने निकाला है वो समीकरण एक से निकाला है। तो अब आप ऐसा नहीं करोगे कि आप जो x का मान है वो समीकरण एक में ही रख दो, ऐसा करने से आपका सवाल गलत हो जाएगा, ठीक है। आपने x का मान जो निकाला है वो समीकरण एक से निकाला है, इसलिए हम समीकरण जो तीसरा बना है उसका मान हम समीकरण सेकंड में रखेंगे x का मान, ठीक है। बस यही बात इसमें समझने वाली होती है और कुछ नहीं होता है सवाल में, ठीक है। तो हम लिखेंगे समीकरण सेकंड से समीकरण दो में x का मान रखने पर, जो समीकरण सेकंड दिया है उसको हम एक बार पुनः उतार लेंगे, एक्स माइनस वाई बराबर फोर दिया है, ठीक है। तो हमको x बराबर हमको दिया है फोर फोर्टीन माइनस वाई, तो यहाँ पर हम x के स्थान पर रख देंगे तो फोर्टीन माइनस वाई और माइनस वाई हमको पहले से दिया है समीकरण में बराबर फोर, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे। देखिए इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो देखिए हमारे पास कितना हो जाएगा, फोर्टीन आपस में जो जुड़ जाएगा तो माइनस का टू वाई बराबर फोर, ओके। अब देखिए इसको हम लिख सकते हैं four fourteen minus four equal to two y, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। देखिए जो फोर था उसको हम यहाँ पर लाए और माइनस टू वाई को हम यहाँ पर ले गए, ठीक है। माइनस क्या था प्लस का हो गया, जो प्लस का था वो माइनस का हो गया, ठीक है। अब देखिए चौदह में से चार जाएंगे आपके पास दस बचेगा और टू वाई, अब टू से हम दस को काट देंगे तो वाई इक्वल टू हमारे पास पाँच आ जाएगा। कितना आ जाएगा, वाई इक्वल टू पाँच आ जाएगा, ठीक है। अब वाई का मान आप समीकरण एक में रख दो, समीकरण दो में रख दो या तीन में रख दो, किसी में भी रख दो, आपका एक्स का मान निकल आएगा। तो देखिए हम यहाँ पर लिखेंगे वाई का मान, वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। तो समीकरण एक क्या दिया हमारे पास, x plus Y बराबर फोर्टीन दिया है, ठीक है। इसमें हम x का मान निकालना है, हमको y का मान हमने निकाल लिया, कितना आया पाँच आया है बराबर फोर्टीन, ठीक, बराबर फोर्टीन। तो x को, x का मान निकालना है तो हमको इसको फाइव को क्या करना होगा, इस साइड भेजना होगा। तो इसको हम इस साइड भेज देंगे तो फोर्टीन माइनस फाइव, तो x का मान आ जाएगा हमारे पास नौ, ठीक है। तो देखिए हमने प्रतिस्थापन विधि से x और y के मान निकालना सीखे हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और हाँ दोस्तों, इसके बाद दो वीडियो आएंगे, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि vilopan vidhi और vajra gunankhand vidhi समीकरण किस प्रकार सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिएगा। Thanks for watching.